तो येलो गाईज मैं हुद कर साइफ एफ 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 और वेडियो तो सबसे पहले आप लोग मेरा स्कूर एक बार देख लो यहाँ पर मैंने हिरो एक त्री स्टार लगा लिया है और स्कूर है अभी 4322 तो मेरा इसकूर देखने के बाद आपको एक बार यह चीज़ जरूर लिया तो बात करते हैं यहाँ पर पहले मैच के तो पहले मैच में मैंने डिसाइड कर लिया था कि अब मैं ब्लू जोन उतरूंगा एंड थोड़ा रस गेंपले करूंगा जिसकी वज़ए से लेंड कर गया लेंडिंग करते टाइम मेरे साथ काफी ज़्यादा एनेमी उतर रहते हैं यहां का सिच्वेशन अगर मैं आपको एक बार अच्छे से बता हूं तो भाई मेरे को यहां पर बहुत ज्यादा टेंशन हो गया था क्योंकि आप सभी को पता ही है मैं काटूल इस्तिवा पर उतरता हूं जिसकी वज़ए से मैं थोड़ा रुक के फाइट ले ले मलब जो टेंशन था या फिडर था वो भी थोड़ा सा कम हो चुका था और नीचे आते ही मुझे M1887 शौर्ट रेंज की गन मिल जाते है जो की काफी सही गन है अब इससे मैं फाइट लेने वाला हूं क्योंकि नीचे में अभी जस्ट फाइरिंग का साउंड आया था अब य इसनेमी को मारने के बाद मैं लोड़ बॉक्स उसका लूटने लगता हूं कि तभी मुझे फूट स्टेप का साउंड आता है और मैंने एंटेंग कर ले थे तो वही वाला एनेमी है जिसका हमने लोड़ बॉक्स देगा अब यहां पर दो किल कंप्लीट करने के बाद मेरे को कॉंफिडेंस आना सुडू होगा कि अब मैं किसी एनेमी से फाइट ले सकता हूं कि तभी नीचे से फाइरिंग का साउंड आता है एनेमी दिखता तो है बट मैं उसे डैमेज बिल्कुल भी नहीं दे पाता हूं और जैसे यह वाल लगाता है तो मैं रश कर देता हूं अब रश करने के बाद पता नहीं क्यों यहां पर क्या होता है मेरे साथ मैं फायर ही नहीं कर पाता हूं और उसके बाद मेरे पर थर्ड पार्टी हो जाती है और मैं यहां पर मर जाता हूं इस मैश के बाद डेली बोनस का कबारा होते हुए मैं और आप साथ में देख सकते हैं त द्यू-जोन पे उतर के सर्वाइव किया अंड फिर बूया भी निकाला आप लोग एक बार मैप में नजर डालो अरे डालो तो देखो ध्यान से कितने जादा एन्यमी उतर रहे बाई M4A1 भी मिल जाती है तो M2B को एक्सचेंज करके मैं M4A1 उठा लेता हूँ एंड मेरे को पता था अगर मैं बीच में रहूंगा तो मेरी चटनी बन जाएगी इसलिए मैं यहाँ पर बाहर साइड में आ गया बाहर के साइड आते ही मुझे एक एनिमी दिखता है बाट वो एनि में मैं मैं भी मिरे को अब भी भी फाइट होते हुए एक सामने अनिमी दिखता है अब उसे मैंने एक हैड्शोट दे दिया है सोरी अक्टिव है मर भी गया अब जैसे ही मैं उसे लोड़ बॉक्स लोडने जाता हूँ कि तब ही मुझे एक एनिमी दिखता है और उसके पास दिमित्री होता है जिसकी वज़ेसे वह पैक कर लेता है और फिर वापस से हील हो जाता है और यहां पर इसे एक हैड्शॉट नहीं लगता तो मेरा खेल यहां पर खतामी था उसे बहुत ही बड़िया डिसीजन था मेरे हिसाब से क्योंकि मेरे आस पास बहुत सारे एनिमी आ चुके थे जैसा कि आप लोग मैप में देखी सकते हो एंड शाउंड भी आ रहा था फाइरिंग का तो मैंने फटावर से यहां पर फॉर्केट मार्केट को ला एंड एक MP5 हुआ है अब उसको भी मलब बहुत जादा डामेश पढ़ नहीं रहता है अब यहां पर देखते ही देखते मैंने चार्कील कंप्लीट कर लिए हैं और मेरा वेस्ट भी पूरा फटा हुआ है अभी मेरे को एनिमी की लोकेशन भी नहीं पता है तो मैंने पॉकेट मार्केट क अब यहां पर जैसे ही मैं खरीदारी कंप्लीट करता हूं तो मेरे को एक पर्फेक्ट टाइम मिलता है जिसमें मैं अपने वेस्ट को अपड़ेट कर लेता हूं क्योंकि वेस्ट अपग्रेट करते ही मुझे फूटिस्टेप का साउंड आता है एक एनिमी मेरे बगल से ही आ इसके पास नाइडी नहीं था जिसका एड्वांटेज मेरे को मिला मैंने आपे वॉल तोड़ा एंड वॉल तोड़ते ही मैं इसके उपर रश करते हैं जिसकी वजह से एक दो गोली के अंदर ही फिनिश भी हो जाता है अब इसका लूट बोक्स मैं लूटता हूं मेरे को ठी प्रक्री को लूटने क्योंकि ब्लू जोन था तो वहां पर मेरे को एक एनेमी दिखता है एंड उस टाइम पे मैं ओपन एरिया में ही गन को स्विच करता हूं और उसे एक चौट देके तुरंट लगा लेता हूं अब मेरे को लगता है कि भाई वह एनेमी मरा नहीं बट उस तो इसे लोग को आप क्या बोलते हों मुझे नहीं पता हूं अगर आप क्या बोलते हो तो टाइम स्टैंप का यूज करके कॉमेंट कर दें अब अगर आप लोग मेरा एक बार किल देखोगे ना तो मैंने आठ किल कर दिया है यह एक शॉक्जिज है क्योंकि मैं इस स्टार्टिंग में बहुत ही कम फाइट लेता हूं यहां पर आठ किल मेरे लिए बहुत बड़ी बात है वह भी मैच के आते ही मेरे को लोड़ बॉक्स दिखता है तो मेरा मूड खराब हो जाता है और फिर मैं सोचता हूं कि भाई यहां से निकलो यहां पर पहले सा ही फाइट हो चुकी है और मुझे यहां पर एक भी एनेमी नहीं दिखने वाला है तो मैं पीक के साइड निकल गया जिप लाइन क करे कि यूज करते टाइम भी और मेरे पास पड़ा हूं है इसका मारने के बाद इसे मेरे को यहाँ पर काफी अच्छी लूट मिल गया थी जो की मेरे को ब्लू जोन में भी नहीं मिली थी एंड हो न हो यह ड्रॉप लूट के ही आया था तो इस właśnie से मेरे को इतने अच्छी खासी लूट मिली अब इस enemy को मारने के बाद जैसे ही मैं zone capture करना start करता हूँ एंड L-shape के पास आता हूँ तब मुझे एक enemy दिख जाता है इसने तो यार काफी जादा damage कर दिया था बट मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि मैं R-par खेलने वाला हूँ मेरे को अभी कोई डर नहीं है थोड़ा सोचना पड़ेगा कि कहां कहां से मैं उसके उपर rush करके मार सकता हूँ अब यहां पर मुझे लग रहा था कि enemy यह wooden वाले house में होगा बट जैसे ही मैं घुसा मिरे को नहीं दिखा enemy तो मैं समझ गया कि यह पत्थर के पीछे गया होगा अब मैं क्या करता हूँ वाल लगा के इसके उबर रष करता हूँ एक grenade कर देता हूँ ग्रिनेड करने के बाद चक्षुय का skill यूज करता हूँ और वह grenade से भी damage होता है तो देख रहे हो कितनी अच्छी अच्छी टेक्निक का यूज करके मैं enemy को मारता हूँ आप भी सीखी जाओगे बस देखते रहो इस enemy को मारने के बाद मेरे हो गए थे 10 skill साथ बंदे बच रहते अब मेरे को जोन कैप्चर करना था चले यार जोन कैप्चर कर लेता एक भी enemy नहीं दिख रहा है मनलब मैं घूमे जा रहा हूँ घूमे जा रहा हूँ बंदों को लगा लेता हूँ अब देखो मैंने उसे एक गोली का चोड़ा है तो मैं उसे रश करूंगा सिंपल से बाते हो इसके ऊपर बट यहां पर मेरे को वह enemy दिखे गई नहीं आप लोग को दी देख लो वह enemy पता नहीं कहां चला जाता है भाई कहां चला जाता है एंड फिर लग जाएगी यार वीडियो तो यार काफी जादा लंबा हो चुका है लगभग 11 मिनट का वीडियो बनने वाला है तो फटा फट से रच करके फिनिश कर देते हैं इस मैस को तो यहां पर दिखा मुझे पहला enemy काफी जादा डैमेज मैंने कर दिया है तो यहां पर यह है दूस्तों के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड नेक्स्ट एपिसोड देखना है तो सामने आने वाली वीडियो पे क्लिक करो मैं मिलता हूं आपको उस एपिसोड में